मेरे पहरे देश्वासियों, लॉगडाउन के दोरान टेक्नोलोजी बेज सर्विस डिलिवरी के कई प्रयोग हमारे देश में हुए है। और अब ऐसा नहीं रहा कि बहुत बड़ी टेक्नोलोजी और लोजिस्टिक कम्पनियां ही यह कर सकती है। जारखंड में ये काम महिलाओं के सेल्फेल्फ ग्रूप ने करके दिखाया है। इन महिलाओंने किसानों के खेतों से सबजियां और फल लिए और सीधे घरों तक पहुँचाए। इन महिलाओंने आजीवी का फार्म फ्रेश नामसे एक एप बनवाया जिसके जरिये लोग आसाने से सबजियां मंगा सकते थे। इस पूरे प्रयास से किसानों को अपनी सबजियां और फलों के अच्छे दाम मिले और लोगों को भी फ्रेश सबजियां मिलती रही। वहाँ आजीवी का फार्म फ्रेश एप का एडिया बहुत पॉपिलर हो रहा है। लोगडाउन में इन्होंने पचास लाख रुपिये से भी जादा के फल सबजियां लोगों तक पहुचाई हैं। साथियों एग्रिकल्चर सेक्टर में नई संभावनाय बनता देख हमारे युवा भी काफी संख्या में इससे जूडने लगे हैं। मद्यप्रदेश के बढ़वानी में अतूल पाटीदार अपने क्षेत्र के 4000 किसानों को डिजिटल रूप से जोड़ चुके हैं। ये किसान अतूल पाटीदार के e-platform farm card के जरिये खेती के सामान जैसे खाथ, बीज, पेस्टिसाइड, फंगिसाइड, आदी की home delivery पा रहे हैं। यानि किसानों को घर तक उनकी जरुवत की चीजे मिल रही हैं। इस डिजिटल प्लेटफर्म पर आदूनिक क्रशी उपकरणों भी किराये पर मिल जाते हैं। लॉकडाउन के समय भी इस डिजिटल प्लेटफर्म के जरिये किसानों को हजारों packet delivery किये गए। जिसमें कपास और सब्जियों के बीज भी थे। अतुल जी और उनकी टीम किसानों को तक्नीकी रूप से जागरूप कर रही हैं। ऑनलाइन पेमेंट और खरीदारी सिखा रही हैं। साथियों इन दिनों महराश्ण के एक घटना पर मेरा ध्यान गया। वहाँ एक फार्मर प्रोडूशर कंपनी ने मक्के की खेती करने वाले किसानों से मक्का खरीदा। कंपनी ने किसानों के इस बार मुल्ल के अतिरिक्त बोनस भी दिया। किसानों को भी एक सुखत आश्यरिय हुआ। जब उस कंपनी से पूछा तो उन्होंने कहा कि भारत सरकार ने जो नए कृशिक कानून बनाये हैं। उस पर उनका भी हक है और उन्होंने किसानों को बोनस दिया है। साथियों बोनस अभी भले ही छोटा हो लेकिन ये शुरुआत बहुत बड़ी है। इससे हमें पता चलता है कि नए कृशिक कानून से जमिनी स्तर पर किस तरह के बड़ला किसानों के पक्षमे आने की संभावनाय भरी पड़ी है।